Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, आज की इस स्पेशल लाइव क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों। पिछले कई दिनों से, पिछले कई सप्ताह से himachal pradesh से बहुत सारे library science के जो स्टूडेंट्स हैं उनके मैसेज और कॉल आ रहे हैं कि हमारी वैकेंसी अभी तक क्यों नहीं आई है, आखिर कब तक हमारी जो वैकेंसी आएगी, क्योंकि वहाँ के जो बेरोजगार library science के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने सबसे पहले हाईकोर्ट, शिमला हाईकोर्ट का जो है क्या कह सकते हैं सहायता ली। हाईकोर्ट ने सरकार को फटकार लगाई और सरकार ने जो है आगे प्रोसेस भी बढ़ाया था। पहले जो है इसका नाम अलग था, उसके बाद इसका नाम चेंज किया गया था। फिर उसने शिक्षा विभाग ने एक फॉर्मेट बनाया, वो फॉर्मेट सरकार तक पहुंचा और सरकार ने नियम भी बना लिए थे, लेकिन आचार संहिता की वजह से वो भटकी, जो वो भर्ती जो है वो अटक गई थी दोस्तों। अब आज के जो है सूत्रों के अनुसार आज पता चला है कि आचार संहिता के बाद आपकी जो वैकेंसी जो है उसका नोटिफिकेशन आने की संभावना बन रही है दोस्तों। आइए शुरुआत करते हैं आज की special class, specially himachal pradesh के जो है बच्चों के लिए, himachal pradesh के बेरोजगार library science के स्टूडेंट्स के लिए दोस्तों। तो Himachal Pradesh JOA library, JOA का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? जूनियर ऑफिस असिस्टेंट लाइब्रेरियन, जिसके संभावित जो पद है जो है सात सौ इकहत्तर पद है। आखिर कब आएगी भर्ती का नोटिफिकेशन, संपूर्ण जानकारी आज हम अगले पांच मिनट के अंदर पता करते हैं दोस्तों। जो विद्यार्थी इस YouTube channel पर, जो हमारा चैनल है OSI for library science, इस YouTube channel पर जो नए हैं, वो नए जो हैं उन विद्यार्थियों को मैं कहना चाहता हूं कि आप हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, जिसका नाम है OSI for library science, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है। ये भारत का सबसे बड़ा लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस का चैनल है, जहां पर all over all over India की हर छोटी मोटी वैकेंसी के बारे में यहाँ पर आपको अपडेट मिल जाती है दोस्तों। और अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। और जो विद्यार्थी भविष्य में लाइब्रेरियन कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं वो हमारे इस ऐप को डाउनलोड करें और ऐप के अंदर जाकर कुछ फ्री कंटेंट जो दिया हुआ है उस फ्री कंटेंट का जो है वो क्या कर सकता है दोस्तों, आनंद ले सकता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखिए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कि आखिरकार himachal pradesh में कब से जो है इसकी वैकेंसी के बारे में जो है जो है शुरुआत हुई थी दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सरकार की कंजूसी, स्वीकृत किए मात्र 1050 पद खाली पड़े हैं, 800 पद पोस्ट हैं।
तो हिमाचल में तीन हजार लाइब्रेरियन की दरकार। तो हिमाचल में himachal pradesh के अंदर जो है तीन हजार लाइब्रेरियन पद जो है खाली थे। फिर उसमें लाइब्रेरियन के जो स्कूल के पद भी खाली हैं, कॉलेज के भी हैं और यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी के भी बहुत सारे लाइब्रेरियन के जो पद हैं खाली हैं दोस्तों। तो तीन हजार पदों के लिए इन्होंने ये कहा है कि कॉलेज लाइब्रेरी कॉलेज पुस्तकालय की स्थिति भी ठीक नहीं है और प्रदेश में बहुत सारे जो है जो है library science के जो है library science में सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, डिग्री होल्डर लगभग पच्चीस हजार से ज़्यादा है। मतलब himachal pradesh में पच्चीस हजार से जो ज़्यादा विद्यार्थी है जिनके पास डिग्री, डिप्लोमा और ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन प्रदेश में लाइब्रेरियन और असिस्टेंट लाइब्रेरियन की पद है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि उनकी जो वैकेंसी जो है वो नहीं निकाली जा रही है दोस्तों। तो करीबन तीन हजार लाइब्रेरियन जो पद है जो कहाँ पर खाली है दोस्तों, फिर जो है himachal pradesh के अंदर है। फिर आखिरकार ये बात शुरू हुई थी सन दो हज़ार बीस से, ठीक है ना। ये बात कब शुरू हुई थी दोस्तों? सिंस दो हज़ार बीस। ये जो कहानी शुरू होती है himachal pradesh में, ये कहानी शुरू होती है दो हज़ार बीस से। फिर आखिरकार दो हज़ार बीस में बहुत सारे विद्यार्थी परेशान हुए। परेशान होकर जो है इन्होंने कहाँ पर दोस्तों हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। तो प्रदेश हाईकोर्ट शिक्षा विभाग में नए cadre junior office assistant librarian के दो हज़ार पदों को ना भरने पर कड़ा संज्ञान लिया। अदालत ने राज्य सरकार को आदेश दिए कि छह महीनों के भीतर इन पदों के लिए भर्ती एवं पदोन्नति नियम बनाए जाए। फिर आखिरकार दो हज़ार बीस में बहुत सारे विद्यार्थी परेशान हो गए। फिर आखिरकार शिमला हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और हाईकोर्ट ने फटकार लगाई है कि जल्द से जल्द जो है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट लाइब्रेरियन के दो हज़ार पद पदों को भरा जाए, ठीक है ना। खाली पद कितने हैं? तीन हजार, लेकिन उन्होंने कहा कि भाई दो हजार पद तो कम से कम भरा जाए। ये दो ये दो हज़ार बीस में इन्होंने कहा था कि जल्दी से नियम बनाया जाए। फिर उसके बाद हाईकोर्ट की फटकार के बाद जब हाईकोर्ट ने सरकार को या शिक्षा विभाग को फटकार लगाई थी तो हाईकोर्ट में फटकार लगाने के बाद जो है इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस को एक ऐसा जो है himachal pradesh का जो डिपार्टमेंट है उस डिपार्टमेंट से एक जो नोटिफिकेशन निकाला गया था कि the governor of Himachal Pradesh is pleased to order to convert the सात सौ इकहत्तर vacant post of assistant librarian. पहले क्या था? पहले इसका जो पोस्ट था, पहले पहले नाम, पहले इसका नाम क्या था? असिस्टेंट लाइब्रेरियन था, लेकिन अब इसका नाम क्या कर दिया है? J O A, junior office assistant librarian as a annexure A B and remaining दो सौ बावन field of the post of assistant librarian to be declared as a dying creditor which is shall be sent to abolished and full vacant.
ठीक है, secretary education to the government of Himachal Pradesh. तो himachal pradesh के में शिक्षा विभाग के द्वारा जब हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग को फटकार लगाई और फटकार लगाते हुए शिक्षा विभाग ने एक आदेश जारी किया था दो हज़ार, क्या कह सकते हैं, 2020 में, और उन्होंने कहा था कि भाई सात सौ इकहत्तर जो वैकेंट पोस्ट है असिस्टेंट लाइब्रेरियन की, उसका नाम चेंज करके अब इन्होंने नाम चेंज क्या कर दिया, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट। अब इसका जो नाम है वो है जे ओ ए लाइब्रेरी नाम इन्होंने कर दिया था। ठीक है, 2020 की कहानी है। फिर ये कहानी आती है दोस्तों दिसंबर 2023, ध्यान रखना दिसंबर 2023 के अंदर जो है हाईकोर्ट की फटकार के बाद शिक्षा विभाग ने जो है सारी जो नियम रूल्स रेगुलेशन जो है वो बनाकर सरकार को भेजा और सरकार ने रूल्स रेगुलेशन को हरी झंडी भी दे दी। तो ये दिसंबर 2023 का सरकार की जो वेबसाइट है उस वेबसाइट पर जो है ये जो है नोटिफिकेशन इन्होंने बना लिया है और इसके अंदर सारे रूल्स रेगुलेशन सारे बन गए हैं। ठीक है ना, ये सारे रूल्स रेगुलेशन सरकार, देखो कहानी शुरू हुई थी हाईकोर्ट से, हाईकोर्ट ने फटकार लगे शिक्षा विभाग ने, शिक्षा विभाग ने पोस्ट का नाम बदला, असिस्टेंट लाइब्रेरियन की जगह इसका नाम दिया गया सात सौ इकहत्तर पद पर जे ओ ए लाइब्रेरी का। फिर शिक्षा विभाग जागा और शिक्षा विभाग ने रूल्स रेगुलेशन नए बना लिए और सरकार ने भी इस पर मोहर लगा दी है कि इसका नोटिफिकेशन जारी कर दो। लेकिन बीच में सरकार का कुछ ऐसा कैबिनेट मंत्रालय बिगड़ा और अभी आचार संहिता लगने की वजह से ये नोटिफिकेशन वहां का वहां पड़ा रह गया था। तो ये नोटिफिकेशन सरकार के द्वारा हरी झंडी दिसंबर 2023 में दे दी गई थी। अभी चल रहा है मार्च, करीबन जो है नोटिफिकेशन आने वाला था, लेकिन अभी आपने देखा था राजनीतिक हलचल हुई थी himachal pradesh में, तो कैबिनेट मंत्रालय थोड़ा बिगड़ गया था और आचार संहिता की वजह से ये नोटिफिकेशन अभी भी सरकार के पास पड़ा है, लेकिन वेबसाइट पर लॉन्च नहीं हुआ था। तो क्या हुआ था, तो उन्होंने रूल्स, रूल्स रेगुलेशन बना दिए थे। तो अब जो पोस्ट का नाम है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट लाइब्रेरी, सात सौ जो इकहत्तर जो पोस्ट है, ठीक है दोस्तों, पे स्केल ये रहेगा और इस तरीके से जो है उन्होंने एज है 18 से लगाकर 25 साल तक जो है उम्र तक वो फार्म भर सकते हैं। तो ये जो है ना सरकार के द्वारा जो ये जारी हो चुका है दोस्तों, लेकिन ये नोटिफिकेशन जो है कह सकते हैं कि ऑनलाइन फार्म नहीं शुरू हो पाए थे, उसके कुछ कारण रहे होंगे दोस्तों। उसके बाद इन्होंने पे ग्रेड भी रख दिया, लेवल 4 में ये वैकेंसी आएगी, जो भी रूल्स इन्होंने बनाया था, ठीक है। उसके बाद पहले क्या प्रॉब्लम थी, जब एक जब ये भर्ती कोर्ट में गई थी तो कोर्ट में जब भर्ती गई थी, इन्होंने पहले जो क्वालिफिकेशन क्या रखी थी, ठीक है ना, उन्होंने पहले क्वालिफिकेशन रखी थी बी एल I S. क्या रखी थी दोस्तों? बी एल I S, ठीक है ना। लेकिन बहुत सारे विद्यार्थी जिन्होंने डी एल I S किया हुआ था वो विद्यार्थी डिसअपॉइंटेड हो गए थे। तो फिर इन्होंने जो है कोर्ट ने फटकार लगाई, फिर रूल्स रेगुलेशंस बने। अब इन्होंने दोनों चीजें कह दी। तो अब इन्होंने क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन बना लिया है कि जिसके ट्वेल्थ प्लस डी एल I S है वो भी फार्म भर सकता है, और उसके बाद जिसका ग्रेजुएशन के साथ बी एल I S है, ठीक है ना, और जिसके ग्रेजुएशन के साथ बी एल I S है वो भी फार्म भर सकता है। तो उन्होंने रूल्स रेगुलेशन तैयार कर लिया था और उसमें diploma in library science भी शुरू कर दिया, और उसके बाद bachelor degree in library science, मतलब जिसका डिप्लोमा है या फिर बी एल एस है, डी एल एस और बी एल एस दोनों है, वो फार्म भर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद इन्होंने सबसे इंपॉर्टेंट बात की, एक सौ परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा, लेकिन राजस्थान में भी एक नियम निकला था, उसी तरीके से Himachal Pradesh में इन्होंने कहा था कि भाई फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट जो जे ओ लाइब्रेरी है, जो वैकेंसी है, तो फिफ्टी परसेंट तो प्रमोशन किया जाएगा और फिफ्टी परसेंट जो है वो क्या हो जाएगा दोस्तों, वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा। क्या होगा दोस्तों? डायरेक्ट भर्ती होगी दोस्तों। तो फिफ्टी परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट और रेगुलर बेसिस होगा, ठीक है ना। और जबकि फिफ्टी परसेंट जो है ये जो है उनका क्या होगा दोस्तों, जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जो है रिक्रूटमेंट होगा, रेगुलर रिक्रूटमेंट होगा। तो उन्होंने डायरेक्ट रिक्रूटमेंट और प्रमोशन, तो पचास परसेंट तो प्रमोशन होगा और पचास परसेंट जो है इनकी डायरेक्ट भर्ती की जाएगी दोस्तों, ठीक है। उसके बाद शिक्षा विभाग में कनिष्ठ कार्यालय सहायक पुस्तकालय, जिसको इंग्लिश में कहते हैं जे ओ लाइब्रेरी, क्या कहते हैं दोस्तों? जे ओ लाइब्रेरी। ये न्यूज है दिसंबर 2023 की, ठीक है ना। तो शिक्षा विभाग में कनिष्ठ कार्यालय सहायक पुस्तकालय के सात सौ इकहत्तर पद भरे जाएंगे। राज्य लोक सेवा आयोग ने भर्ती एवं पदोन्नति नियम 2023 तैयार कर दिए हैं। तो राज्य लोक सेवा आयोग ने जो सात सौ इकहत्तर पर जे ओ ए लाइब्रेरी के जो नियम है, भर्ती के नियम है और पदोन्नति के नियम भी तैयार कर दिए हैं। हिमाचल शिक्षा विभाग में कनिष्ठ कार्यालय सहायक पुस्तकालय के सात सौ इकहत्तर पद भरे जाएंगे। राज्य लोक सेवा आयोग ने भर्ती एवं पदोन्नति नियम 2023 तैयार कर लिए हैं। पचास फीसदी पद सीधी भर्ती और पचास फीसदी पद बैच वाइज माध्यम से भरे जाएंगे। मतलब फिफ्टी परसेंट तो प्रमोशन होगा और फिफ्टी परसेंट डायरेक्ट भर्ती होगी। अठारह से पैंतालीस वर्ष की आयु वाले भर्ती के लिए पात्र होंगे। चयनित अभ्यर्थी को प्रदेश के दूर दराज और कठिन क्षेत्रों में पहली नियुक्ति दी जाएगी। तो ध्यान रखना, जो वैकेंसी आ रही है जिनका सिलेक्शन होगा उनको जो वहां पर भर्ती की जाएगी। इन क्षेत्रों में कम से कम पांच वर्ष तक सेवाएं देना अनिवार्य होगा। तो पांच वर्ष तक आपको वहां पर जॉब करना होगा, उसके बाद ही आपके ट्रांसफर होंगे दोस्तों।
उच्चतर शिक्षा विभाग की ओर से राज्य पत्र में इस बाबत अधिसूचना जारी की गई। सीधी भर्ती के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के तहत जो है ट्वेल्थ में 50 परसेंट होना चाहिए और ट्वेल्थ के साथ आपका क्या होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए। तो नियम क्या है, ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट और डिप्लोमा होना चाहिए दोस्तों। और उसके बाद सीधी भर्ती के लिए लिखित परीक्षा सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जो डायरेक्ट जो भर्ती होगी उसमें लिखित परीक्षा होगी दोस्तों, और उसके बाद शारीरिक जो जो है प्रशिक्षण के आधार पर ही किया जाएगा। उसके बाद आपका जो है जहां पर भी पहली जो जो आपकी जो है आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी वहां पर जो है तीन वर्ष का कार्यकाल पूर्ण किया हुआ होना चाहिए और आपको जो शुरुआत में संविदा के आधार पर एक वर्ष के लिए लगा जाएगा। संविदा का मतलब होता है प्रोबेशन पीरियड, आपका एक साल का प्रोबेशन पीरियड रहेगा और उसके बाद जो है आपको जो है परमानेंट कर दिया जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो उसमें एक साल का ये रहता है कि अगर आपकी जो है एक साल का प्रोबेशन प्रोबेशन पीरियड इसलिए रहेगा ताकि जो है आप himachal pradesh के अंदर आप जहां पर भी जॉब करें जॉब करेंगे वहां पर आपकी सेवा संतोषजनक होनी चाहिए दोस्तों। ठीक है ना दोस्तों, और उसके बाद एक साल बाद जो है आपके जो है नियुक्ति परमानेंट हो जाएगी दोस्तों। तो ये जो जो है himachal pradesh की जो जो वैकेंसी के बारे में था, जे ओ ए लाइब्रेरी की वैकेंसी जो सात सौ इकहत्तर पद पर आने वाली है, जिसमें 50 परसेंट तो प्रमोशन होगा और 50 परसेंट आपकी वैकेंसी आएगी। इसका रूल्स रेगुलेशन जो है शिक्षा विभाग के द्वारा तैयार कर दिया गया है दोस्तों, दिसंबर 2023 में तैयार कर दिया गया था। अब ये नोटिफिकेशन, ये जो नोटिफिकेशन है ये मेन वेबसाइट पर भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ राजनीतिक उथल पुथल की वजह से और आचार संहिता की वजह से नोटिफिकेशन वहां का वहां पड़ा रहा है। अब आज जो है himachal pradesh से बहुत सारे विद्यार्थियों को फोन आया था, उन्होंने कहा कि भाई अब चुनाव आचार संहिता के बाद जो है ये इसका नोटिफिकेशन बहुत जल्द आपको जारी होने की संभावना बन रही है। तो जिन्होंने सपना देखा है himachal pradesh में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट लाइब्रेरियन बनने का, वो आप अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए दोस्तों। और जो विद्यार्थी जो है इस क्लास को देख रहे हैं, जो विद्यार्थी library science की तैयारी कर रहे हैं, लाइब्रेरियन कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जो इस किताब को मंगाना चाहते हैं, मेरी दो किताब है, वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू। ये दोनों किताब जो है पुराने पेपर पर आधारित है और इसमें जो सारा जो कंटेंट है वो क्या है दोस्तों, बाइलिंगुअल है। इसमें सबसे बड़ी बात है कि इसमें क्वेश्चन और ऑप्शन, तो क्वेश्चन और ऑप्शन क्या है दोस्तों, बाइलिंगुअल है, हिंदी और इंग्लिश है दोस्तों। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये बाइलिंगुअल है लेकिन इसमें किसी प्रकार की नो एरर है, ठीक है ना भाई। अगर इस किताब को आपको ऑर्डर करना है, इस बुक ऑर्डर, इस किताब को अगर आपको ऑर्डर करना है तो आपको जो है एक ऐप डाउनलोड करना होगा और ऐप का नाम है माई बुक पिकअप।
क्या नाम है दोस्तों? My book pickup. My book pickup app को डाउनलोड कीजिए ताकि आप जो है मेरी किताब, दोनों किताब आप मंगवा सकते हैं दोस्तों। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। इसी तरीके से मेरे साथ बने रहें और जल्द आपको himachal pradesh में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट लाइब्रेरी के सात सौ इकहत्तर पद पर आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी, ठीक है ना। रूल्स रेगुलेशन तैयार हो चुके हैं और बस नोटिफिकेशन आना बाकी है दोस्तों। तो आप सभी जो लोग himachal pradesh के जो लाए बेरोजगार library science के स्टूडेंट्स हैं, उनमें मैं कहना चाहता हूं कि आप भी सरकार को थोड़ा ध्यान आकर्षित करें। जो भी आपके जो लोकल एमएलए हैं उनको जो है एक लेटर के माध्यम से उनको अवगत कराएं कि जल्द से जल्द नोटिफिकेशन निकाले सरकार, और आप सरकार की सरकार को आपकी तरफ ध्यान खिंचाने की कोशिश कीजिए। उसके लिए आप जो भी आपका जो पर्याप्त मात्रा में जो आपका जो साधन है उस साधन के माध्यम से या फिर लेटर के माध्यम से सरकार को अवगत कराएं कि नोटिफिकेशन रूल्स रेगुलेशन तैयार हो चुके हैं दोस्तों, बस ऑनलाइन आवेदन शुरू करना बाकी है दोस्तों। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। तो himachal pradesh के विद्यार्थियों, ज़्यादा आपको निराश होने की जरूरत नहीं है, बहुत जल्द आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी, लेकिन आप अपनी पढ़ाई जारी रखें और जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी himachal pradesh से संबंधित, हम आपके साथ जो है रूबरू होंगे और आपको जो है जल्द से जल्द एक अच्छी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और आज भी himachal pradesh से बहुत सारे स्टूडेंट्स का फ़ोन आया है कि आचार आचार संहिता के बाद, लोकसभा चुनाव के बाद ये नोटिफिकेशन आ, आ, आने की सौ परसेंट संभावना बन रही है दोस्तों। फिर अब देखते हैं, और लेकिन मेरा व्यक्तिगत सुझाव यही है कि आप अपनी तैयारी में लग जाएं दोस्तों। थैंक यू वेरी मच. इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले समय में हर छोटी मोटी अपडेट आपको मिलती रहे दोस्तों, और एक पॉजिटिव कमेंट जरूर लिखें दोस्तों, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करें। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का।